हेलो एवरीवन, आज है फिफ्टीन जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Yes Bank के बारे में। देखिए, Yes Bank में पिछले काफ़ी दिनों से बहुत कुछ चल रहा है। कंपनी काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रही है कि वो कहीं ना कहीं से कैपिटल लेकर आए और इसी की वजह से शेयर्स में तेज़ी भी आई थी, लेकिन आज हल्की सी गिरावट भी देखने को मिली है। देखिए, अगर अभी बजकर तीन बजकर पंद्रह मिनट हुई है और शेयर ऑलमोस्ट नाइन्टी थ्री पर ट्रेड कर रहा है। अगर मॉर्निंग ट्रेड में पाँच परसेंट का ग्रोथ भी इसमें देखने को मिला था। यहाँ पर अगर मैं आपको चार्ट दिखाने की कोशिश करूँ, नाइन्टी नाइन रुपये से करीब ये शेयर पहुंचा था, लेकिन उसके बाद गिरावट चल रही है। उसका रीज़न भी है, क्या रीज़न है और, और शेयर्स में आने वाले दिनों में किन किन चीज़ों को हमें ध्यान में रखना चाहिए, उसके बारे में हम इस वीडियो में ज़रूर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। और तो और जो लोग स्टॉक मार्केट में नए हैं और अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देकर रखा हुआ है, वहां से वो ईजिली अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, तिरानवे के ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा है। आज गिरावट भी देखने को मिली है हल्की सी, लेकिन मॉर्निंग ट्रेड में देखिए शेयर तकरीबन तकरीबन निन्यानवे रुपीज़ तक का हाई भी ये बना चुका था। उसके बाद कंटिन्यूअस गिरावट है। रीजन रीजन आपके सामने यहाँ पर है कि the share of the Yes Bank erase entire gain of the morning session, falling nearly two percent in the afternoon trade on Monday, mostly due to the profit booking. Reason यह है कि देखिए, काफी लोगों ने जब निचले लेवल पर खरीदा था तो वो अब क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट बुक करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब कि जिन्होंने अर्ली ट्रेड में नाइन्टी फोर रुपीज के आसपास जब शेयर ओपन हुआ था, तब तब जिन्होंने खरीदा था शेयर नाइन्टी नाइन तक पहुंचा, तो लोगों ने प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दिया, तो लोगों ने बेचना शुरू कर दिया। तो जैसे ही जब बड़ी क्वांटिटी बिकने के लिए मार्केट में आई तो धीरे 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 शेयर्स में गिरावट आती चली गई और शेयर्स आज एक दो परसेंट तक गिर गया एंड ऑफ the day. अभी भी वक्त खत्म नहीं हुआ, तीन बजकर बीस मिनट हो रहे हैं अभी भी। तो वैसे ही इसमें थोड़ी बहुत गिरावट अब देखने को मिली है। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखिए, जो तेजी आई थी पाँच परसेंट की मॉर्निंग में, उसका रीजन भी है। उसका रीजन यह है कि the report that the U S based P firm is a leading a fourth member consortium up to pick stake to the private lender. तो ये देखिए, यहाँ पर Yes Bank, जैसे हम सबको पता है कि अपनी स्टेक जो है उसको बेचने की कहीं ना कहीं से कोशिश भी कर रहा है ये Yes Bank. तो Yes Bank is in a final stage of the stake sale and the announcement is likely after June quarter result on July seventeen. तो देखिए, उसकी जो अनाउंसमेंट है, जैसे ही हम सबको बताया कि सत्रह जुलाई को, देखिए दो दिन बाद Yes Bank के जून क्वार्टर के नतीजे आने वाले हैं और उसके बाद इसकी अनाउंसमेंट होने वाली है। तो कहीं ना कहीं से जून क्वार्टर के जो नतीजे हैं वो काफ़ी ज़्यादा मैटर करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए, the P firm and two domestic investor, वो भी यहाँ पर इसमें इंटरेस्टेड है।
तो अच्छी रिपोर्ट है Yes Bank को लेकर। शेयर्स में तेजी भी आई थी लेकिन बाद में उसको सस्टेन नहीं कर पाए, गिरावट आ गई। रीजन सिर्फ और सिर्फ लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग करना शुरू किया है, क्योंकि Yes Bank में पिछले काफ़ी दिनों से तेजी थी, सॉरी और हल्की हल्की तेजी ज़रूर थी और शेयर्स काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर चुका था। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ तो एक हफ्ते में Yes Bank के शेयर में zero point two one percent का ग्रोथ है। और अगर हम यहाँ पर पिछले एक महीने की बात करें तो पिछले एक महीने में हालांकि उन्नीस परसेंट तक शेयर टूट चुका है, लेकिन इस बीच देखिए अठासी रुपीस तक का लो भी ये बना चुका था। यहाँ से कंटिन्यूअस शेयर में तेजी आ रही थी, कंटिन्यूअस शेयर में तेजी आ रही थी। अब आप खुद सोचें कि जब अठासी रुपीस का लो था उसके बाद जिन लोगों ने खरीदारी की होगी और निन्यानवे पर जब शेयर पहुंचा तो काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश की और इसी वजह से आज शेयर में हल्की सी हमें गिरावट भी देखने को मिल रही है। पिछले एक साल की बात करें तो Yes Bank के शेयर में पिछले एक साल में पिछले एक साल में Yes Bank के शेयर में ऑलमोस्ट पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आ चुकी है। देखिए तीन सौ पचानवे रुपये के आसपास, तीन सौ नब्बे से तीन सौ पचानवे रुपये के आसपास शेयर ट्रेड करता था। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स इसमें देखने को मिली और जैसे उन्होंने बुरे नतीजे रिपोर्ट किए तब ऑलमोस्ट दो सौ अस्सी के ऊपर शेयर ट्रेड करता था। बुरे नतीजे जैसे ही रिपोर्ट हुए शेयर्स में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा गिरावट यहाँ पर देखने को मिली। लार्ज कैप स्टॉक है, इक्कीस हज़ार छः सौ पचास करोड़ के आसपास का मार्केट कैप एन एस ई में देखने जाएंगे तो आज बारह करोड़ बारह करोड़ से भी ज़्यादा के वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर वॉल्यूम्स क्रिएट हो रहे हैं Yes Bank में। लोग खरीदारी कर रहे हैं, बिकवाली कर रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं, बिकवाली कर रहे हैं। शॉर्ट सेलिंग भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो शेयर्स बहुत ज़्यादा बड़ी क्वांटिटीज़ में यहाँ पर ट्रेड हो रहे हैं और अभी भी मार्केट क्लोज नहीं हुआ है। अभी भी मार्केट क्लोज होने में आठ मिनट का टाइम बचा हुआ है। अब देखिए बारह करोड़ छत्तीस लाख से भी ज़्यादा का वॉल्यूम ट्रेड है और हो सकता है तेरह करोड़ तक के पहुंच जाए एंड ऑफ the day. तेरह करोड़ के आसपास का हमें वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिलेगा। नतीजे मार्च के जो थे वो बहुत ही बुरे आए थे, एक हज़ार पाँच सौ करोड़ का लॉस बुक हुआ था। लेकिन अब दो दिनों बाद इनके क्वार्टरली नतीजे आने वाले हैं जून के और काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं लोगों को कि इस बार पॉजिटिव में नतीजे आएंगे और शेयर्स वापस से दौड़ता हुआ हमें देखने को मिलेगा। Yes Bank में देखिए देखिए नाइनटीन पॉइंट एटी परसेंट की प्रमोटर्स की होल्डिंग है, एफ I के पास forty point thirty three percent की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास nine point fifty four percent की होल्डिंग है, इंश्योरेंस कंपनी के पास इलेवन पॉइंट टेन परसेंट की होल्डिंग है, नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के पास eighteen point eighty nine percent की होल्डिंग है, अदर डी एस के पास zero point thirty four percent की होल्डिंग है। देखिए प्रमोटर्स के द्वारा होल्डिंग गिरवी भी है, three point sixty four percent की होल्डिंग इनकी गिरवी है। Thirty three mutual fund schemes ने अपना पैसा लगाया, six twenty five F Is भी इसमें इन्वेस्टेड है, individual investor holding thirteen point ninety six percent की देखने को मिली है और डिविडेंड भी हंड्रेड परसेंट पे कर रहा है। पे भी पिछले महीने ही उन्होंने पर शेयर दो रुपए के हिसाब से डिविडेंड पे किया है, तो काफ़ी लोगों को उसका डिविडेंड अब तक शायद मिल भी गया होगा।
तो Yes Bank भी अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो देखिए, अगर मैं मनी कंट्रोल में जा रहा हूँ तो eighty three percent buying recommendation है, थर्टीन परसेंट सेलिंग है, फोर परसेंट होल्ड रिकमेंडेशन यहाँ पर देखने को मिल रही है। फाइनेंशियल्स की बात करें तो देखिए तकरीबन इनके ऊपर कर्जा है दो लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का कर्जा है, लेकिन अगेंस्ट में तीन लाख बारह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा के टोटल असेट्स भी इनके पास हैं। और सबसे बड़ा सवाल कि आखिर Yes Bank में क्या किया जाए, तो मेरे हिसाब से खरीदा है तो होल्ड करें, पैनिक में आकर बेचने के लिए ज़रूरत नहीं है। और तो और जो नए बायर्स हैं उनको मैं यही कहूँगा कि अभी खरीदारी की जल्दबाजी ना करें। सत्रह तारीख को एक बार नतीजे आ जाने दीजिए, नतीजे किस तरह कैसे आते हैं उसके बाद ही आप इसमें कोई डिसीजन ले सकते हैं या आपको डिसीजन लेना चाहिए। और जैसे ही अगर यहाँ पर मैंने बात किया कि देखिए Yes Bank में भले ही सत्रह तारीख को न, न, इनके नतीजे आए हैं, लेकिन जो इन्वेस्टर्स को लेकर बात चल रही है कि देखिए फाइनल स्टेज में यहाँ पर स्टेक सेल को लेकर चल रही है, तो वो भी जून क्वार्टर के रिजल्ट के दिन या फिर जुलाई सत्रह को इसके बारे में भी अनाउंसमेंट की जाएगी। तो देखिए हो सकता है कि शेयर्स में आपको तेज़ी देखने को मिले, लेकिन वे भी मैं यही मानूंगा कि एक रिस्क ज़रूर है अगर आप अभी खरीदारी करते हैं तो। तो इसीलिए कहूँगा कि बेटर यही होगा कि एक बार नतीजे आ जाए उसके बाद ही आप इसमें कोई फैसला लें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो मेरे हिसाब से अगर आपने Yes Bank के शेयर में खरीदारी नहीं की है तो देखिए दो तीन दिन वेट कर लीजिए, नतीजे आ जाए उसके बाद आप इसमें कोई डिसीजन लीजिए। और जैसे नतीजे आएंगे सबसे पहले मैं यूट्यूब पर पोस्ट के द्वारा आपको इसके बारे में ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। तो इसीलिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और तो और अगर आपने बेल आइकॉन प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे ही कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आती है या ब्रेकिंग अपडेट आती है तो मैं आपको यूट्यूब पोस्ट के द्वारा इन्फॉर्म कर सकूँ। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करूँगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you.